हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है JRF अड्डा चैनल पे। मैं हूं डॉक्टर प्रियंका गोदारा, आपकी educator for CSIR NET life sciences. So guys, CSIR NET का कंप्लीट कोर्स केमिकल साइंस और लाइफ साइंसेज के अंदर आपके लिए अवेलेबल है JRF अड्डा की ऐप पे, जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं JRF अड्डा वेबसाइट पे जा करके, और जिसका नया बैच अभी शुरू होने जा रहा है फर्स्ट ऑफ जनवरी से। तो इसके अंदर आप अगर अभी ज्वाइन करते हैं तो आपको मिल जाएगा ऑफर, जो कि थर्टी परसेंट का ऑफ अभी चल रहा है। सो, अभी ये जो कोर्स है it is available at an offer price of thirteen thousand nine hundred and ninety nine. इसके लिए आपको क्या करना होगा, जो एक कोड है CSIR, जब आप एनरोल करा रहे होंगे तो ये कोड डालने पे आपको थर्टी परसेंट का ऑफ मिल जाएगा। और ये जो कोर्स है आपको अवेलेबल है for a validity of twelve months. Okay, so अगर आप ज्वाइन करना चाहें तो JRF अड्डा की वेबसाइट पे जाएं, JRF अड्डा की एप्लीकेशन को वहाँ से डाउनलोड करें। उसके बाद में आपको चूज़ करना है अपना स्टडी ग्रुप, अपना कोर्स चूज़ करें और फिर यहाँ पे आप एनरोल करके जो कोर्स है उसे एक्सेस कर सकते हैं। सो गाइज, आज हम बात करने वाले हैं कि क्योंकि अब एग्ज़ाम बिल्कुल नज़दीक आ चुका है, सो, बच्चों के लिए बहुत ज़रूरी है कि वो सिर्फ प्रिपरेशन जो उन्होंने की है, जो स्टडी हार्ड वर्क उन्होंने किया है, उसके साथ में जब वो पेपर देने जाएं तो उनके पास में एक स्ट्रैटेजी होना चाहिए, एक प्लानिंग होनी चाहिए ऑलरेडी कि वो किस तरह से अपना एग्ज़ाम जो है लिखने वाले हैं, किस तरह एग्ज़ाम पेपर जो है उसको अटेम्प्ट करने वाले हैं। सो गाइज़, ये बहुत ज़रूरी है because ये जो एग्ज़ाम है इसके अंदर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है टाइम मैनेजमेंट। आपके पास टाइम बहुत लिमिटेड है, क्वेश्चंस के अंदर आपके पास बहुत ऑप्शंस हैं, बट आपके पास साथ में टाइम भी लिमिटेड है। सो, उतने सारे क्वेश्चंस को पढ़ के और उनके अंदर से जो आपको करने हैं उन क्वेश्चंस को चूज़ करना, यही सबसे बड़ा एक चैलेंज है जो JRF के अंदर मेन एक सिलेक्शन के लिए जो आपका की पॉइंट है उसे आप कह सकते हैं, वो है selection of questions in this limited time. Okay, so यहाँ पे हमारे पेपर के अंदर आपके पास में तीन सेक्शन होंगे, ए सेक्शन, बी सेक्शन और C section. So guys, A section जो है वो पूरा मैथ्स बेस्ड होगा। ओके, और इसके अंदर आपके आएंगे टोटल ट्वेंटी क्वेश्चन, जिसमें से आपको अटेम्प्ट करना है फिफ्टीन। बी सेक्शन के अंदर आपके आएंगे टोटल फिफ्टी क्वेश्चंस, जिसमें से आपको थर्टी फाइव क्वेश्चंस करने हैं। और सी सेक्शन के अंदर आएंगे टोटल सेवेंटी फाइव क्वेश्चंस, जिसके अंदर से आपको ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस करने हैं। ओके, सो हम देख सकते हैं यहाँ बहुत चॉइसेस है और ये जो पर्टिकुलर दोनों पार्ट हैं ये जो है टू मार्क्स का एक क्वेश्चन है। ओके, और यहाँ पे ये जो सी सेक्शन है ये आपका हर एक क्वेश्चन जो है वो फोर मार्क्स का है। ओके, सो सी सेक्शन का जो एक क्वेश्चन है वो फोर मार्क्स का है। और यहाँ पे आप ऑप्शंस देखिए, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस करने हैं सेवेंटी फाइव में से, मतलब हर तीन में से एक क्वेश्चन आपको करना है।
सो, इस केस में मतलब आपको पढ़ने के लिए बहुत सारा कुछ होगा तीन घंटे में, जो सारा पढ़ के आपको सिलेक्ट करने हैं क्वेश्चंस को। ऑलराइट, सो जनरली जो बच्चे करते हैं वो कुछ यूनिट्स को छोड़ के चले जाते हैं। सो, जब आप पेपर देख रहे हो तो सबसे पहले तो जब आप पेपर देखें उसके बाद में मैं uh, ये सजेस्ट करूँगी कि आप शुरुआत जो करें पेपर सॉल्व करने की वो करें सेक्शन सी से। ओके, और सेक्शन सी से मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि मैक्सिमम स्कोरिंग वाला जो पार्ट है आपके पेपर का वो यही है। अकेला ये सेक्शन 75 में से 25 क्वेश्चंस करेक्ट करना बहुत ही इजी एक टास्क है और इसके लिए शर्त सिर्फ ये है कि आप सही टाइम मैनेजमेंट करके और वो 25 क्वेश्चंस आप सिलेक्ट कर पाएँ। इनफैक्ट बच्चों के साथ जो मेन सी सेक्शन में प्रॉब्लम आती है वो ये है कि वो पूरे क्वेश्चन, क्योंकि ए सेक्शन से बच्चे चालू होते हैं, ए के अंदर वो काफ़ी देर तक अपना टाइम वेस्ट कर देते हैं, कई बार बी सेक्शन पे पहुंचते हैं और सी सेक्शन जिसके अंदर काफ़ी सारे क्वेश्चन लास्ट में वो पढ़ ही नहीं पाते। Okay, so that is actually a problem with most of my students. So यहाँ पे आपको क्या करना है, शुरुआत ही सी सेक्शन से करें, लेकिन सी सेक्शन में इतना भी टाइम ना लगाएं कि ए और बी को देख ही ना पाएं। ओके, सो यहाँ पे आपको क्या करना है, फटाफट से क्वेश्चंस को रीड करना है। अब आपने जो टॉपिक्स छोड़े हैं उनसे रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस हैं उनको आप छोड़ दीजिए और उसके अलावा जो और क्वेश्चंस हैं उनके ऊपर ध्यान दीजिए। उसके अंदर भी जो क्वेश्चंस आपको इजी लग रहे हैं, देखते ही समझ में आ रहा है कि इसका क्या सोल्यूशन होगा, उन्हें उसी टाइम पे ही जो है आपको टिक कर देना है, सिलेक्ट कर लेना है उसका आंसर। और आप एक नोट रखें कि कितने क्वेश्चंस आपने सी सेक्शन के अंदर कर दिए हैं। नाउ जो क्वेश्चन ज़्यादा टिपिकल लग रहा है, जिसमें आपको लग रहा है कि टाइम लगने वाला है, उनको अपने माइंड में रखें, लेकिन उस टाइम के लिए एक बार के लिए छोड़ दें। मतलब अगर आप एक ही क्वेश्चन के अंदर अपने पाँच दस मिनट अगर वेस्ट करते हैं तो ये बहुत ही बड़ी बेवकूफ़ी होगी मेरे हिसाब से, क्योंकि वो पाँच दस मिनट में हो सकता है आगे उस एक क्वेश्चन की बजाय आप आगे चार क्वेश्चन और सॉल्व कर लेते। सो इसलिए एक बार के लिए उन क्वेश्चंस को छोड़ दें जिनके अंदर आपको टाइम लग रहा है। ओके, सो हमारा मेन मोटिव क्या है कि आप सबके सब क्वेश्चंस को एक बार देख पाएँ। ओके, सो जो क्वेश्चन इजीली आपसे सॉल्व हो रहे हैं, जैसे match the following type questions होते हैं, ओके, कुछ ग्राफ से रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं, उस तरह के कुछ स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस भी होते हैं जो इजीली समझ में आ जाते हैं पढ़ते ही। सो जो आपको इजीली समझ में आ रहा है और फटाफट हो रहे हैं उन क्वेश्चंस को फटाफट कर लें। हो सकता है लास्ट पार्ट तक पहुंचते पहुंचते आपके बीस बाईस क्वेश्चंस वैसे ही हो जाएंगे सी सेक्शन के अंदर। ओके, और सी सेक्शन के अंदर आप मैक्सिमम जो टाइम दें वो मेरे हिसाब से फर्स्ट राउंड के अंदर फिफ्टी मिनट्स तक आप टाइम यहाँ पे दे सकते हैं। इसके बाद में आप जाएं बी सेक्शन के ऊपर। ओके, यहाँ पे आप करीब तीस मिनट यहाँ पे दे सकते हैं। ओके, और उसके बाद में जाएं आप ए सेक्शन पे। Now B section के अंदर आपको रिस्क नहीं लेना है, because B section के जो क्वेश्चन है वो मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं, जिनके अंदर या तो क्वेश्चन आपको क्लियरली आता है या फिर आपको वो क्वेश्चन नहीं आता है। सो, जिन क्वेश्चंस के लिए आप श्योर नहीं है उनके अंदर चांस लेने की बजाय उनको छोड़ देना ही बेटर है। जिन क्वेश्चंस में आप आंसर के लिए श्योर हैं सिर्फ वही क्वेश्चंस यहाँ पे आपको अटेम्प्ट करने हैं। सेम एप्लीकेबल है ए सेक्शन के लिए भी। Now A section कुछ बच्चे होते हैं जो देखते भी नहीं हैं, छोड़ के ही आ जाते हैं, ऐसा बिल्कुल भी ना करें, because A section में कुछ ऐसे क्वेश्चंस होंगे जो बहुत ही बच्चों वाले से क्वेश्चंस होंगे जो देखते ही आप इजीली उनको सॉल्व कर पाएंगे। सो इवन if अगर आपने अच्छे से प्रिपरेशन नहीं भी की है मैथ्स की, तो भी हो सकता है उन क्वेश्चंस को आप सॉल्व कर पाएँ। सो, इस सेक्शन को बिल्कुल छोड़ना नहीं है, ठीक है। आप कोशिश करें कि पंद्रह जो करने हैं मिनिमम आप छः से आठ क्वेश्चंस यहाँ पे करके ही आएँ, ओके, क्योंकि ये एक तरह से आपके लिए एड ऑन मार्क्स हैं आपके ओवरऑल स्कोर के लिए। ओके, सो यहाँ पे आप uh, करीब बीस मिनट आपके फर्स्ट राउंड के अंदर आप यहाँ पे दे सकते हैं। Now first round में uh, जब आपका कंप्लीट हो जाए फर्स्ट राउंड तो अराउंड हंड्रेड मिनट्स का टाइम आप ऑलरेडी अपना दे चुके हैं। सो, इसके बाद में आपको क्या करना है, सेकेंड राउंड दोबारा से सी सेक्शन पे जाएं। अब उन क्वेश्चंस को देखें जिनके अंदर आपको लग रहा था कि थोड़ा सा टाइम आपको ज़्यादा लग रहा था। सो, आपका काउंटिंग आपने ऑलरेडी कर रखा है कि सी सेक्शन में मैंने ऑलरेडी ट्वेंटी या फिर ट्वेंटी टू क्वेश्चंस कर दिए हैं, तो मुझे पाँच और देखने हैं, ठीक है। सो उस तरह के पाँच क्वेश्चन को चूज़ करें, वो भी आपको दोबारा जो सॉर्टिंग करना है उसमें भी इजी वाले क्वेश्चंस देखने की कोशिश करें जो आराम से सॉल्व हो जाएंगे। ना कुछ बहुत ट्रिकी क्वेश्चंस होते हैं जिसके अंदर आपको लगता है कि ये मैं कर लूँगा या कर लूँगी, लेकिन आपकी वो जो टाइम है वो काफ़ी ज़्यादा लग जाता है। So do not attempt such kind of questions जिसके अंदर टाइम बहुत ज़्यादा लग रहा है। अगर आपके पास टाइम कम है, लिमिटेड है, तो उन क्वेश्चन को सिलेक्ट करने की कोशिश करें जिसको सॉल्व करने में आपको कम टाइम लगे। ओके, और आराम से 75 में से अगर आपने अच्छी प्रिपरेशन की है तो 25 क्वेश्चंस आपको इजीली मिल जाएंगे जो आप सही टाइम के अंदर अंदर सॉल्व कर पाए। ओके, ना इसके बाद वापस आपको जाना है बी सेक्शन पे और फिर ए सेक्शन पे लास्ट में देख सकते हो आप। सो, क्योंकि फर्स्ट राउंड में आपने हंड्रेड मिनट्स लिए थे और आपके पास थ्री आवर्स का टाइम है, तो अराउंड एटी मिनट्स आपके पास और बचते हैं, which is a sufficient time कि आप दोबारा से एक राउंड और देख सकें, कौन कौन से क्वेश्चंस छूट गए हैं उनको दोबारा एक बार देख सकें। ओके, और फाइनली अपना जो पेपर है उसको आप आराम से देख सकें, सेटिस्फाई हो सकें कि कितने क्वेश्चंस मुझे अटेम्प्ट करने थे, मैं क्या टारगेट बना के आया था या बना के आई थी, क्या उतने क्वेश्चंस अटेम्प्ट हो चुके हैं। ओके, और दोबारा एक बार चेक कर लें। कई बार क्या होता है कि माइंड में कुछ चीज़ें होती हैं कि हम उस टाइम में कुछ और सोच रहे होते हैं, एक्चुअली हम गलत आंसर टिक कर देते हैं। सो क्रॉस चेक करना भी बहुत ज़रूरी है। सो गाइज, मैं आपको सजेस्ट करूँगी, क्योंकि अब जो बहुत लिमिटेड टाइम आपके पास बचा है, ये पेपर को सॉल्व करने में आपको बहुत हेल्प मिलेगी। आप ये जो दिन बचे हुए हैं इसके अंदर रोज़ एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को सॉल्व करें, तीन घंटे के टाइम सेट करके उसके अंदर आप ये सॉल्व करें, तो आपकी जो प्रैक्टिस होगी इससे बहुत फ़र्क पड़ेगा आपकी फाइनल एग्जाम वाले दिन पे, और आपको अच्छे से आप उस टाइम को मैनेज कर पाएंगे, तीन घंटे के अंदर अपने पेपर को सॉल्व कर पाएंगे। ओके सो गाइज, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है इस एग्ज़ाम को अटेम्प्ट करने के लिए वो है आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस। ओके, और बिल्कुल काम रहें, बिल्कुल टेंशन नहीं करना है और अपने अंदर कॉन्फिडेंस रखना है, अपने आप पे विश्वास करना है और बिल्कुल नेगेटिव लोगों से आपको दूर रहना है। उन लोगों से बात करें जो पॉजिटिविटी वाली बातें करते हैं, जो आपको नई चीज़ें सिखा के जाते हैं, ओके, और जो आपको काम रहने में हेल्प करते हैं। उन लोगों को अवॉइड करें जो नेगेटिव हैं, जो ऑलरेडी खुद ही पजल्ड हैं, ठीक है। सो उससे क्या है, माइंडसेट आपका थोड़ा चेंज होता है। सो इसके लिए ज़रूरी है कि अपना पॉजिटिव माइंडसेट रखें और उसके अलावा आप जो है अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखें, आराम से आपका एग्जाम जो है ज़रूर क्रैक हो जाएगा। सो गाइज, अगर आप हमारे साथ में ये कोर्स करना चाहें CSIR NET का कंप्लीट कोर्स, तो केमिकल साइंस और लाइफ साइंसेज के अंदर ये कोर्स आपके लिए अवेलेबल है JRF Adda की ऐप पे, जो आप डाउनलोड कर सकते हैं JRF Adda वेबसाइट पे जाके। और अभी इसको एक्सेस करने पे आपको ये कोर्स अवेलेबल हो जाएगा at a offer price of thirteen thousand nine hundred ninety nine, जिसके अंदर आपको थर्टी परसेंट ऑफ के बाद में ये प्राइस मिल रहा है। ओके, सो इसके लिए ये प्राइस पे कोर्स को लेने के लिए आपको क्या करना होगा, जब आप एनरोलमेंट करवा रहे हैं तब आप ये कोड यूज़ करें CSIR, तो जो कोर्स अभी nineteen thousand nine hundred ninety nine का है वो आपको अवेलेबल हो जाएगा thirteen thousand nine hundred ninety nine पे, और इसकी जो वैलिडिटी है वो है ट्वेल्व मंथ्स के लिए। Okay guys, so all the best for your exam and I hope आप अच्छे से अपना एग्जाम दे के आएंगे, कॉन्फिडेंस रखेंगे अपने ऊपर और बिल्कुल काम रह के इस एग्ज़ाम को देंगे, तो वो अपने आप में एक एड ऑन इफेक्ट होगा आपके लिए। Thank you.